दोस्तों अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपका इंटरनेट काम नहीं कर रहा होगा। हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपका इंटरनेट Laptop या Desktop में काम नहीं कर रहा होगा। वहाँ पर लिखा रहा होगा No Internet Access, Connected होगा But Internet Access नहीं कर रहा होगा। तो ये जो प्रॉब्लम है ये मुझे भी आती है और प्रैक्टिकली मैं इसको सॉल्व कर चुका हूँ ऑलरेडी, और फिर ये आपको ये बता रहा हूँ कि कैसे इसको सॉल्व करना है। तो मैं सब कुछ डिटेल में बताऊँगा आफ्टर this intro. अभी आप ये वीडियो जो देख रहे हैं वो आपके फ़ोन में देख रहे हैं और आपका इंटरनेट जो है वो बंद है। आप सोच रहे होंगे कैसे इसको चालू करें। विंडोज़ 10 आप यूज़ कर रहे हैं। मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था विंडोज़ 7 के बारे में कि विंडोज़ 7 में अगर आपका ऐसी कुछ प्रॉब्लम आती है कि No Internet Access आ रहा है, नेट Connected है, आपका WiFi Connected है, लैन Connected है, But No Internet Access बता रहा है, तो इसका सॉल्यूशन क्या है उसके बारे में मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। बट वो थोड़ा सा आउटडेटेड हो गया है क्योंकि विंडोज़ 7 कब से आके जा भी चुका है, वो बंद भी हो चुका है। ठीक है, अभी यहाँ पर विंडोज़ 10 में अगर ये प्रॉब्लम आती है तो कैसे इसको सॉल्व करना है इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो देखिए बहुत ही सिंपल तरीका है। विंडोज़ 10 वैसे तो ये बहुत कम प्रॉब्लम आती है, बट अगर आती है तो कैसे इसको सॉल्व करना है वो मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बता देता हूँ। मुझे खुद ये प्रॉब्लम आती है। देखिए अभी मैं इसको आपको डिटेल में बताता हूँ मेरे Laptop में चल के।
तो देखिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरे मैं WiFi से कनेक्ट होता हूँ। अभी देखिए मैं कनेक्ट करूँगा, कनेक्ट हो भी जाएगा बट चलेगा नहीं या फिर कनेक्ट ही नहीं होगा। तो ये सभी प्रॉब्लम का एक ही सॉल्यूशन है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं अभी कनेक्ट ही नहीं हो रहा है, बहुत टाइम लगा रहा है। मतलब मैंने यहाँ पर पासवर्ड वगैरह सब कुछ सही डाले हुए हैं, सब कुछ क्लियर है, मतलब आप देख पा रहे हैं ये कनेक्ट नहीं हो रहा है। ये प्रॉब्लम मेरे इसमें भी आती है और आपके इसमें भी I am sure आई होगी, तभी आप ये वीडियो देख रहे हैं। तो देखिए अभी आपको अगर इस तरह से इतना टाइम नहीं लगा है, कभी भी अगर WiFi को कनेक्ट होना है ना तो वो तुरंत हो जाता है, अगर वो कनेक्ट नहीं होना है तो वो नहीं होगा। देखिए देखिए कनेक्ट हो गया है अभी, पर No Internet बता रहा है। देखिए सिक्योर्ड और No Internet, ये प्रॉब्लम भी आपके साथ होती होगी। तो ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन देखिए यहाँ पर इस तरह का आइकॉन आएगा अगर No Internet Access होगा तो। अगर internet access होगा तो कौन सा आइकॉन आएगा वो मैं आगे बताऊंगा। पर अभी देखिए यहाँ पर जाएंगे आप, no internet access but connected, connected है। देखिए डिस्कनेक्ट करना पड़ रहा है मुझे यहाँ पर, मतलब Connected है। अभी आपको इस कंडीशन में क्या करना है, और कनेक्ट नहीं भी हो रहा है तो भी आपको यही प्रोसेस करनी है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर जाएंगे हम और ये वाली जो है इसकी प्रॉपर्टी में नहीं जाना है, यहाँ पर जाना है network एंड इंटरनेट। यहाँ पर network एंड इंटरनेट सेटिंग पे जाना है, इस पर क्लिक करेंगे आप। जैसे इस पर क्लिक करेंगे एक विंडो ओपन हो जाएगी। इस विंडो पे आप देखिए यहाँ पर No Internet Access आ रहा है, बट ये देखिए Connected है। यहाँ पे लिखा रहा है your device is connected and can access other devices on your local network, यानी कि आप कोई आईपी मैसेज वगैरह यूज़ करते हैं तो वो वो यूज़ कर पाएंगे, बट इंटरनेट से Connected नहीं है आप। ठीक है, तो वो प्रॉब्लम क्या होती है ये तो मुझे भी आज तक पता नहीं चला, बट इसका सॉल्यूशन मुझे पता है। देखिए चेंज एडाप्टर सेटिंग पे जाना है, ये आ गई आप यहाँ पर। उसके बाद आप चेंज एडाप्टर ऑप्शंस आता है नीचे, देखिए ये वाला। तो ये जो ऑप्शन है चेंज एडाप्टर ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए एक और नई विंडो ओपन होगी। अब इस नई विंडो में आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। देखिए यहाँ पर क्या होता है, नई विंडो में आपको दो ही ऑप्शन मिलेंगे, एक तो इथरनेट वाला यानी कि जो लेन से कनेक्ट होता है वो, और एक वाईफाई वाला जो कि हम वाईफाई से कनेक्ट करते हैं अपने Laptop को। तो आपके Desktop में भी ये प्रॉब्लम आ रही है लेन में तो भी यही सॉल्यूशन है जो मैं बता रहा हूँ, और अगर वाईफाई से भी प्रॉब्लम आ रही है तो भी यही सॉल्यूशन है, ठीक है। तो जिनको प्रॉब्लम आ रही है लेन में या सिस्टम में, तो ये मत सोचिए कि ये हमारा सोल्यूशन नहीं बता रहा है, मैं बताऊँगा उसका भी सोल्यूशन यही है। सबसे पहले तो क्या करिए आप, सबसे पहले इनको डिस्कनेक्ट कर दीजिए, डिसेबल कर दीजिए, दोनों को डिसेबल करना है, ठीक है, दोनों को डिसेबल कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, दोनों को अनेबल करना है, ठीक है, दोनों को अनेबल कर दिए। मैंने कुछ नहीं किया है यहाँ पर, अभी मैं गया हूँ, देखिए आपको मैं स्लो बताता हूँ, मैंने कुछ नहीं किया है, ठीक है, सिर्फ डिसेबल अनेबल किया है और कुछ भी नहीं किया है। ये यहाँ पे गया, दोनों पे राइट क्लिक किया, डिसेबल कर दिया, राइट क्लिक किया, डिसेबल कर दिया। अब देखिए मैंने सिर्फ डिसेबल करके अनेबल किया है और ये मेरा internet access हो गया है। अभी आपके सामने देखिए नाम आने लग गया है, यहाँ पहले आर, वो नहीं आ रहा था और internet access नहीं आ रहा था। देखिए अभी यहाँ पर मैं जूम करके बताता हूँ, ये देखिए internet access आ रहा है और इस तरह का साइन आएगा, अगर चलेगा तो इस तरह का साइन आएगा वाईफाई का, नॉर्मली वो नहीं आता, दूसरा साइन आता है। अभी मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखिए Connected आ रहा है, सिक्योर आ रहा है, ठीक है। तो ये देखिए Connected आ रहा है, यहाँ पर लिखा हुआ, ये देखिए Connected सिक्योर यानी कि internet access है, अभी इंटरनेट चल रहा है, ठीक है। तो यही यहाँ पर प्रॉब्लम आती है, इसको वापस अनेबल कर देता हूँ मैं, ये डिसेबल हो गया। अगर इससे आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होता है तो उसका दूसरा सॉल्यूशन भी है। हालांकि ये जो सॉल्यूशन मैं बता रहा था ये अभी बताने वाला हूँ जो आगे, ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ मेरे पुराने वीडियो में, तो वो भी देख लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। पर ये भी देख लीजिए, अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, डिसेबल अनेबल करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो देखिए राइट क्लिक करिए, प्रॉपर्टी पे जाइए, यहाँ पर जो भी आपका कनेक्शन है, कि वाईफाई में प्रॉब्लम आ रही तो वाईफाई पे राइट क्लिक करना है आपको, और इथरनेट में प्रॉब्लम आ रही तो इथरनेट पे राइट क्लिक करना है आपको। दोनों ये अलग अलग हैं, ठीक है। बाकी और कोई भी पे भी क्लिक नहीं करना है, क्योंकि अगर ब्लूटूथ से किया होगा तो ब्लूटूथ का अलग होगा, तो वो ब्लूटूथ से मैंने अभी तक कनेक्ट नहीं किया है तो इसलिए मेरा ऑप्शन नहीं आ रहा है, वो आपके आ रहे होंगे, बट आपको उन्हीं पर क्लिक करना है जो कि एक वाईफाई का होता है और एक इथरनेट के यानी कि लेन केबल का होता है। तो ये देखिए गीगाबाइट इथरनेट केबल का है, इस पर नहीं कर रहा हूँ मैं क्योंकि मेरे को इसमें प्रॉब्लम नहीं आ रही है, मेरे को इसमें प्रॉब्लम आ रही है। अगर आपको इसमें प्रॉब्लम आ रही है तो प्रोसेस सेम है, बस करना उसी पे क्लिक है जिस से आप Connected हैं। तो राइट क्लिक करना है, मैं वाईफाई से Connected हूँ, प्रॉपर्टी में जाएंगे, प्रॉपर्टी में जाने के बाद एक नई विंडो ओपन हो जाएगी वाईफाई की प्रॉपर्टी, ठीक है। अब अभी हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4, तो वर्जन 4 ही यूज़ कर रहे हैं इंडिया में, अभी वर्जन 6 आया नहीं है इंडिया में, क्या कहीं पे भी ज़्यादातर लोग यूज़ नहीं करते हैं उसको, बहुत सी जगह करते हैं, बहुत सी जगह नहीं करते हैं। तो आई पी वी फोर पे हमें क्लिक करना है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं आई पी वी फोर पे क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टी में जाएंगे, ये वाली प्रॉपर्टी यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर जाने के बाद आपको इस तरह का कुछ ऑप्शन दिखाई देगा।
तो फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है उसको तो ऑटोमेटिकली रखना है। डीएनएस की प्रॉब्लम आती है, ये हमेशा ये प्रॉब्लम डीएनएस में ही आती है, तो ये ऑटोमेटिकली रहता है। तो ऑटोमेटिक कभी कई बार प्रॉब्लम दे देता है, तो हम क्या करेंगे, इसको यूज़ फॉलोइंग डीएनएस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर लिख देंगे वन। लास्ट टाइम मैंने एट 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 वाला बताया था, वो गूगल का था, ये एक नया डीएनएस है। अगर वन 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 से नहीं होता है तो आप आ, आ, जो है एट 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 भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये मैंने देखिए यहाँ पर लिख दिया है, प्रीफर्ड डी डीएनएस सर्वर में आपको वन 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 लिखना है, आ, बाकी और कुछ भी नहीं लिखना है। और अल्टरनेट डीएनएस सर्वर में आपको लिखना है वन वन ज़ीरो ज़ीरो, यानी कि डॉट लगाना है सबके बीच में। और ये मैं प्रेफर्ड और अल्टरनेट डीएनएस जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप देख देख सकते हैं इसको भी। अगर इससे भी आप, और फिर उसके बाद ओके करके अप्लाई ओके भी करना है। मेरा इससे चल रहा है इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं ओके करके और क्लोज़ कर देता हूँ, ठीक है। ये हो गया, इससे आपका नेट चल जाएगा। अगर फिर भी नहीं चलता है तो आपको रीस्टार्ट करना है एक बार। ये करने के बाद सिस्टम को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। तो अगर ये नहीं काम किया तो उसके बाद भी मेरे पास एक और डीएनएस है, इसमें जाएंगे वापस प्रॉपर्टी में जाएंगे और इसमें यहाँ पर क्लिक करेंगे एट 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 पे। अब जस्ट जो मैंने वन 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 लिखा है इसकी जगह मैं लिख दूंगा एट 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 और एट, ठीक है। और नीचे लिखना है एट और एट ज़ीरो ज़ीरो, ये ये आपको करना है, दैट्स इट, और ओके कर देना है। तो ये डीएनएस जो है वो चेंज हो जाएगा और आपका इंटरनेट चलने लग जाएगा। ये करने के बाद आपको जब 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 भी आप डीएनएस चेंज करें तब आपको रीस्टार्ट करना है आपके सिस्टम को, तभी वो वर्क करेगा। अगर ऑलरेडी चल रहा होगा तो फिर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट हाँ जब भी आप ये करें तो आपको जो है वो रीस्टार्ट करना पड़ेगा, तब आपका सिस्टम में जो है नेट एक्सेस होने लग जाएगा। मेरा फ़िलहाल ऐसे ही वर्क कर रहा है तो मैं इसको चेंज नहीं करता हूँ, और मेरा डिसेबल एनेबल से प्रॉब्लम सॉल्व हो गई थी तो इसलिए मैंने आ, उसी को रखा है। तो इस तरह से आप आपकी इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। फिर भी अगर नहीं होता है तो यार मुझे कांटेक्ट करिए इंस्टाग्राम पे डायरेक्टली और स्क्रीनशॉट भेजिए कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। मैं वहाँ पे आपकी डायरेक्टली हेल्प करूँगा। इंस्टाग्राम पे मैं बहुत एक्टिव होता हूँ, वहाँ पर हमारे पेज को फॉलो कर लीजिए, मैसेज करिए मुझे, मैं डायरेक्टली आपकी हेल्प ज़रूर करूँगा।
तो इस तरह से आपकी no internet access वाली जो प्रॉब्लम है, इंटरनेट कनेक्ट नहीं हो रहा है, Connected है बट कनेक्ट नहीं हो रहा है, एक्सेस नहीं हो रहा है, उसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है विंडोज़ 10 में भी। अगर फिर भी आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, कमेंट सेक्शन खुला है आपके लिए, कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं जरूर से उसका रिप्लाई करूंगा। और अगर आपने इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो और डायरेक्टली आप मुझे वहाँ पे मैसेज में पूछ सकते हो। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वहाँ पे डायरेक्टली मैं एक्टिव रहता हूँ इंस्टाग्राम पे, वहाँ पे डायरेक्टली आपको रिप्लाई कर दूंगा। उसके अलावा अगर आपको offers के बारे में जानना है, जैसे कि बहुत सारे offers आते हैं Amazon Flipkart पे, जिनकी प्राइस, कोई एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट है उसकी प्राइस अगर कम होती है तो वो आपको नॉर्मली पता नहीं चलता है। हो सकता है मान लो आपको वो प्रोडक्ट लेना है तो आपको कैसे पता चलेगा?
तो ऐसी ही Deals यानी कि एकदम बेस्ट डील डालता रहता हूँ मैं, वो आपको हमारे Telegram Channel पे मिलेगी। तो वो Telegram Channel का लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाके आप उस चैनल को ज्वाइन कर सकते हो और काफ़ी अच्छी Deals आपको वहाँ पर मिल सकती है। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर से लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ में अगर उनको इंटरनेट की प्रॉब्लम आ रही है तो। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ, ताकि आगे आने वाले वीडियोस आपको मिलते रहें। अधिकतर हम प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियोस ही डालते हैं इस चैनल पे, तो टेक से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होती है, तो इसी तरह की वीडियोस आपको मिलते रहें। That's all for this time, thanks for watching.